चाहे चिंगारियां फूट निकलें, मैं मानूं कि मिटी अपनी भूख प्यास। चाहे आसमान फट जाए, चाहे आसमान फट जाए, मैं मानूं कि कराया मुझे स्नान। चाहे गिर गिर जाए, चाहे गिर गिर जाए, मैं मानूं कि पड़ा फूल। देव चैन मल्लिकार्जुन, चाहे सिर मेरा कट जाए, मानूं कि मेरे प्राण तुझे अर्पित। यह उक्त क्रांति की ध्वनि है बारहवीं सदी की वीर शैव आंदोलन से जुड़ी एक महान भक्त कवियत्री अक्क महादेवी जी की, जिन्हें कन्नड़ की मीरा भी कहा जाता है। मेवाड़ की कृष्णोपासिका मीराबाई से चार शताब्दी पहले अर्थात बारहवीं शताब्दी में कर्नाटक के जिला शिवमोगा के उड्डतड़ी नामक गांव में इनका जन्म हुआ। महादेवी की मां सुमति और पिता निर्मल शेट्टी महान शिव भक्त थे। वे उनकी इकलौती प्यारी बेटी थी। शिव भक्त में लीन महादेवी माँ बाप के लाड़ प्यार में सयानी हुई। वे अनिंद्य सुंदरी थीं, परंतु बाल्यावस्था से ही विरागनी थी, उनमें वैराग्य जग गया था। अक्क महादेवी ने कभी सुख ऐश्वर्य की कामना नहीं की, मगर एक दिन शिकार से लौटते हुए वहां के स्थानीय राजा कौशिक इनके अद्भुत अलौकिक रूप सौंदर्य को देखकर मुग्ध हो गए और महादेवी से विवाह हेतु प्रस्ताव कर बैठे। प्रस्ताव का दबाव बनाया उन्होंने। माँ बाप को राजकोप से बचाने के लिए अनिच्छा से ही सही उन्हें राजा के साथ विवाह करना पड़ा, मगर विवाह करते समय राजा के समक्ष उन्होंने शर्तें रखी। जैसे पहली शर्त है, शिव पूजा में किसी प्रकार की बाधा न पड़े। दूसरा है, शिव शरणों की सेवा में व्यवधान न डालें, अर्थात अगर कोई संत शिव भक्त आता है तो उसकी सेवा में कहीं आप बाधा उत्पन्न न करें। शिव पूजन ध्यान के समय गतिरोध न डालें। जब मैं मल्लिकार्जुन अर्थात शिव की पूजा में रहूं उस समय मुझे किसी प्रकार का व्यवधान मेरे पूजन में न डाला जाए।
राजा कौशिक ने महादेवी की शर्तें स्वीकार कर ली, लेकिन विवाह के पश्चात राजा ने उन शर्तों का पालन नहीं किया। तब महादेवी इस वैवाहिक बंधन को तोड़ देती हैं। इसीलिए महादेवी ने उसी क्षण वस्त्राभूषण तथा राज परिवार का परित्याग कर दिया। परंतु यह त्याग स्त्री केवल शरीर नहीं है, इसके गहरे बोध के साथ महावीर आदि महापुरुषों के समक्ष खड़े होने का प्रयास था। महादेवी ने अपने वस्त्र को त्याग कर केशांबरी होकर दिव्य दिगंबरत्व पाकर कौशिक का संग छोड़कर कल्याण की ओर प्रस्थान कर गईं। बसवेश्वर, बसवन्ना, बसव को अपना गुरु बनाया। अक्क महादेवी लौकिक से अलौकिक की ओर, उड्ड तड़ी से कल्याण की ओर जो चली, वह मार्ग सुगम नहीं था। अक्क महादेवी धीर महिला थी। जो भी उनके पास आया उसे भाई बहन के रूप में उन्होंने देखा, स्वीकार किया। वास्तव में बच्चों, अक्क शब्द जो है कन्नड़ का है और कन्नड़ में अक्क को बहन के अर्थ में लिया जाता है। बहनों को उपदेश दिया कि जगत में जन्म लेने पर स्तुति निंदा से भयभीत न होना, कुपित न होना, समचित्त रहना। अक्क ने किसी के अधीन न होकर, न भयभीत होकर धैर्य से जीवन बिताया। उस धीरता को देखिए उनकी, उनके वचन में, उनकी वाणी में, उनकी एक कविता में, भूख लगे तो गांव में भिक्षान्न है, भूख लगे तो गांव में भिक्षान्न है, प्यास लगे तो कुआं तालाब बावड़ी है, शयन के लिए वीरान मंदिर है, शयन के लिए वीरान मंदिर है, चेन मल्लिकार्जुन आत्मसंग के लिए तुम ही मेरे लिए हो। इस प्रकार अक्क महादेवी के उद्गार, अनुभव, सुख दुख, दर्द और अनुभूत के क्षण गीत बन गए। अक्क महादेवी का स्वर्गारोहण सन 1160 में श्री शैलम में माना जाता है। वे साध्वी थीं, संत थीं, शैव थीं।
हिंदी में वचन सौरभ के नाम से रचनाएं प्रकाशित हैं। अंग्रेजी में स्पीकिंग ऑफ शिवा, जिसका संपादन ए के रामानुजन जी ने किया है। गगन गिल एवं डॉक्टर टीजी प्रभाशंकर प्रेमी ने भी अक्क महादेवी के वचनों पर अनुसंधान परक कार्य किया है। अक्क महादेवी ने कुल मिलाकर लगभग 430 वचन का प्रसाद वीर शैव पंथ को दिया है। इन्हें वीर शैव पंथ के अन्य संतों जैसे चेन्न बसव, किन्नरी बोमैया, सिद्धर्मा, अल्लम प्रभु एवं दासी मैया द्वारा ऊंचा दर्जा दिया गया है। बारहवीं शताब्दी की प्रख्यात कन्नड़ कवियत्री अक्क महादेवी एक परम शिव भक्त थीं। अक्क महादेवी के कारण ही शैव आंदोलन से बड़ी संख्या में स्त्रियां, जो अधिकांश निचले तबकों की थीं, जुड़ गईं और अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में अभिव्यक्ति दी। इस प्रकार अक्क महादेवी की कविता समूचे भारतीय साहित्य में एक क्रांतिकारी चेतना का प्रथम सर्जनात्मक दस्तावेज है और संपूर्ण स्त्रीवादी आंदोलन के लिए एक, एक अजस्त्र प्रेरणा स्रोत भी है। डॉक्टर टीजी प्रभाशंकर प्रेमी ने बहुत सही लिखा है कि अक्क महादेवी ने लिंगांग समरस्य सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इनके जीवन का लक्ष्य इष्ट देव में एकात्म हो जाना है। इनकी भक्ति आत्मसमर्पण भाव की थी। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में अक्क महादेवी जी की दो रचनाएं संकलित हैं। आइए हम क्रम से उनका अवलोकन करते हैं। पहली रचना है हे भूख मत मचल। हे भूख मत मचल, प्यास तड़प मत, हे नींद मत सता, क्रोध मचा मत उथल पुथल, हे मोह पाश अपने ढील, लोभ मत ललचा, हे मद मत कर मदहोश, ईर्ष्या जला मत, ओ चराचर मत चूक अवसर, आई हूं संदेश लेकर चन्न मल्लिकार्जुन का। बच्चों, उनके इस वचन का अनुवाद केदारनाथ सिंह जी ने किया है। आप एक एक शब्द अगर देखें तो पाश का अर्थ होता है जकड़, ढील का है ढील करना, मद से अर्थ है अहंकार से, मदहोश, मद में होश खो बैठना, ईर्ष्या, जलन, चराचर, जड़ और चेतन, और मल्लिकार्जुन यानी शिव। इस रचना में अक्क महादेवी जी ने मनुष्य के इंद्रियों पर नियंत्रण रखने का संदेश दिया है कि मनुष्य अपनी इंद्र, जैसा आप जानते हैं कि दस इंद्रियां होती हैं, पांच कर्मेंद्रिय और पांच ज्ञानेंद्रिय, तो इन पर नियंत्रण रखने का संदेश अक्क महादेवी जी ने इस रचना में किया है। वास्तव में कवयित्री अक्क महादेवी इंद्रियों से आग्रह कर रही हैं कि वे मानव को न सताएं। इंद्रियों से आग्रह कर रही हैं कि वे मानव को न सताएं। आत्मा और परमात्मा के मिलन में वे बाधा न बने। वे कहती हैं, हे भूख तू मचलना छोड़ दे, हे भूख तू मचलना छोड़ दे, और हे प्यास तू तड़पना छोड़ दे। क्योंकि मानव भूख और प्यास से व्याकुल होकर उचित अनुचित का भेद भूलकर बुरे कार्यों की ओर अग्रसर होता है। हे नींद, तू मानव को सताना छोड़ दे। नींद से ही आलस्य का जन्म होता है और मनुष्य जो है ईश्वर प्राप्ति का जो मार्ग है, रास्ता है, पथ है, उसे भूल जाता है। हे क्रोध, तू मानव के हृदय में उथल पुथल मचाना छोड़ दे, क्योंकि क्रोध के बस में होकर मानव स्वयं ही विनाश के पथ पर आगे बढ़ जाता है, अपने चरण बढ़ा लेता है। हे मोह, तू मनुष्य को फंसाने के लिए बनाए गए बंधनों को ढीला कर। मोह में फंसकर ही मनुष्य जो है दूसरे मानव का अहित करने में कोई भी संकोच नहीं करता वो। इसी तरह से लोभ को संबोधित करते हुए अक्क महादेवी कहती हैं, हे लोभ, तू मानव को ललचाना छोड़ दे। लालच से मनुष्य जो है आत्मसंतुष्टि से बहुत दूर चला जाता है। और इसी प्रकार से एक मनोविकार है अहंकार। अहंकार को संबोधित करते हुए अक्क महादेवी कहती हैं, हे अहंकार, तू मनुष्य को मदहोश मत कर।
तू मनुष्य को मदहोश करना छोड़ दे। तेरे बस में होकर मनुष्य स्वयं ही अज्ञान के मार्ग पर चल करके अपना होश खो बैठता है। उसकी सारी चेतना जो है समाप्त हो जाती है। ईर्ष्या ईर्ष्या भी एक बहुत बड़ा मनोविकार है। ईर्ष्या तू मनुष्य को जलाना छोड़ दे। ईर्ष्या तू मनुष्य को जलाना छोड़ दे। कवयित्री सृष्टि के चर अचर जड़ चेतन तमाम प्राणियों को संबोधित करते हुए कहती हैं कि अभी भी तुम्हारे पास अवसर है, अभी भी तुम्हारे पास मौका है, समय है, इस मौके को गंवाओ मत, इस स्वर्णिम समय को नष्ट मत करो। मैं चन्न मल्लिकार्जुन का संदेश लेकर तुम्हारे पास आई हूँ। चन्न मल्लिकार्जुन यानी शिव का संदेश लेकर तुम्हारे पास आई हूँ। अर्थात यदि तुम चन्न मल्लिकार्जुन की प्राप्ति करना चाहते हो, भगवान शंकर को प्राप्त करना चाहते हो, शिव को प्राप्त करना चाहते हो, तो इंद्रियों को अपने बस में करो, न कि स्वयं को इंद्रियों के वशीभूत कर दो। जब तक इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं होगा तब तक परमात्म तत्व की प्राप्ति नहीं होगी। कवयित्री यह संदेश देना चाहती हैं कि इंद्रियों को जीत कर ही मानव चन्न मल्लिकार्जुन की शरण प्राप्त कर सकता है। इंद्रियों की दासता उसे ईश्वर से दूर कर देती है। बच्चों, आपने इस रचना में देखा कि महादेवी ने मानव को इंद्रियों पर नियंत्रण रखने का संदेश दिया है। पहली बात तो ये आपकी समझ में आई। और कवयित्री ने इंद्रियों से आग्रह किया है कि वे मनुष्य को न सताएं, आत्मा और परमात्मा के मिलन में वे बाधा उत्पन्न न करें। मानव भूख और प्यास से व्याकुल होकर के ही उचित अनुचित का भेद जो है भूल जाता है और बुरे कर्मों की ओर वह अग्रसर हो जाता है। और महादेवी ने एक बहुत बड़ी बात कही कि नींद से आलस्य की उत्पत्ति होती है और वह ईश्वर प्राप्ति का मार्ग जो है भूल जाता है। लालच मनुष्य को संतुष्टि से बहुत दूर ले जाता है, इसीलिए व्यक्ति को लालची नहीं होना चाहिए। कवयित्री जो हैं अहंकार से आग्रह करती हैं कि वह मानव को मदहोश न करे, क्योंकि जब मनुष्य अहंकार पाल लेता है तो मदहोशी में मानव स्वयं ही अज्ञान के मार्ग पर आगे बढ़ जाता है, अपना होश खो बैठता है।
ईर्ष्या से ग्रस्त मानव दूसरों की प्रगति देखकर जलने लगता है, बल्कि वह तो स्वयं अपने आप को भी जलाता है। तो कवियत्री संबोधित करती हैं कि अभी भी तुम्हारे पास अवसर है, सुनहला मौका है, तुम ईश्वर को प्राप्त कर सकते हो, इस मौके को गंवाओ मत, इस मौके को गवाओ मत। कवियत्री यहाँ इंद्रिय को वश में करने का संदेश दे रही हैं। इंद्रियों के वशीभूत रहकर ईश्वर की प्राप्ति संभव नहीं है। आपने देखा अनुप्रास अलंकार का स्वाभाविक प्रयोग किया गया है। शैली में उपदेशात्मकता न होकर आग्रह की भावना है। शांत रस का परिपाक देखने योग्य है और प्रसाद गुण विद्यमान है इसमें, और खड़ी बोली ने कवियत्री की भावों की सशक्त अभिव्यक्ति की है। अब बच्चों आइए देखते हैं अक्क महादेवी की दूसरी रचना। हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर, हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर, मगवाओ मुझसे भीख और कुछ ऐसा करो कि भूल जाऊं अपना घर पूरी तरह। झोली फैलाऊं और न मिले भीख, कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह नीचे गिर जाए, और यदि मैं झुकूं उसे उठाने तो कोई कुत्ता आ जाए और उसे झपट कर छीन ले मुझसे। शब्द बहुत सहज हैं, सरल हैं और एक ही शब्द इसमें कठिन आपको लग रहा होगा, झपट कर यानी खींच कर। इसका भी अनुवाद केदारनाथ सिंह जी ने किया है। जैसा आप जानते हैं कि अक्क महादेवी चन्न मल्लिकार्जुन की भक्त हैं। यहाँ उन्होंने अपने आराध्य के प्रति, अपने ईश्वर के प्रति अनन्य समर्पण का भाव अभिव्यक्त करती हैं। यहाँ अपने आराध्य के प्रति अनन्य समर्पण का भाव अभिव्यक्त हुआ है। अपने आराध्य के लिए वे भौतिक वस्तुओं से अपनी झोली को खाली रखना चाहती हैं, जो सांसारिक वस्तुएं हैं। अगर वो उनकी झोली में रहीं, उनके पास रहीं, तो वह ईश्वर की प्राप्ति नहीं कर सकेंगी। वे अहंकार विहीन होकर ईश्वर की प्राप्ति करना चाहती हैं। बच्चों, जब व्यक्ति वस्तुओं का संग्रह करता है, जैसे मकान बना लिया, तो एक अहंकार पाल लेता है। ऐश्वर्य, कार, मोटर, गाड़ी और विभिन्न प्रकार के जो भौतिक सुख सुविधाएँ हैं उन्हें पा करके मनुष्य जो है अहंकारी हो जाता है और यही अहंकार जो है ईश्वर की प्राप्ति में बाधा है। इस तथ्य का प्रतिपादन इस रचना में किया गया है। अब आप देखें, कवयित्री अक्क महादेवी जी सभी भौतिक वस्तुओं को छोड़कर ईश्वर की प्राप्ति करना चाहती हैं। उनकी अभिव्यक्ति देखिए, वे ईश्वर से आग्रह करती हैं कि हे जूही के फूल के समान ईश्वर, बहुत सुंदर प्रतीक लिया है उन्होंने, जूही के फूल से प्रभु की उपमा दी है, चेन्न मल्लिकार्जुन की, भगवान शंकर की। जूही का फूल अपनी सुरभि, अपनी सुगंध चारों तरफ विकीर्ण कर देता है। ऐसे ही हैं उनके चेन्न मल्लिकार्जुन अर्थात भगवान शंकर। आप ऐसी परिस्थितियां पैदा कर दो कि जिनसे मेरे पास भौतिक सुख साधन न बचें, मुझे भीख मांगनी पड़े। कवयित्री आगे कहती हैं कि जब मेरे पास सुख के साधन नहीं होंगे तो मोह अहंकार स्वयं ही नष्ट हो जाएगा और ईश्वर प्राप्ति में बाधा नहीं आएगी। अब यहाँ कवयित्री कहती हैं कि जो एक तो भीख मुझे मिले ना, और अगर भीख मिले तो नीचे गिर जाए, और जब मैं झुकूं उसे उठाने के लिए तो कोई कुत्ता आए और मुझसे झपट कर छीन ले और चला जाए। ये भाव क्या है इसका? और जूही के फूल के समान उन्हें मानती हैं। तो दोनों चीज़ें हम देखें कि जिस प्रकार जूही का फूल अपने अपने खुशबू से लोगों को आनंद देता है और लोगों का कल्याण करता है, उसी प्रकार से हे प्रभु आप आनंद प्रदान करें, आप कल्याण करें। कवयित्री ईश्वर से आग्रह करती हैं, हे ईश्वर कुछ इस प्रकार की परिस्थितियां आप बना दें कि मैं भौतिक सुख सुविधाओं को पूरी तरह से भूल जाऊं। कवयित्री चाहती हैं कि सांसारिक घर को भूल जाएं, जो कि लोभ का मूल है। ये जो अपना भवन है, मकान है, सांसारिक घर है, यही लोभ का मूल कारण है कि वो इतना विस्तार हो जाए, ये सुख सुविधाएं हमारे पास आ जाएं। तो कवयित्री का मानना है कि ये जो सांसारिक घर है यही लोभ की जड़ है। उन्हें केवल ईश्वर ही याद आए, घर याद न रहे, और उनके हृदय में उनके जो आराध्य हैं वे निवास करें। कवयित्री ईश्वर के प्रति समर्पण भाव रखती हुई आगे कहती हैं, जब भीख के लिए झोली आगे बढ़ाएं, जैसा मैंने आपको बताया, वो चाहती हैं कि ईश्वर ऐसा कुछ करे कि उन्हें भीख ही न मिले।
और यदि कोई मान लीजिए थोड़ी बहुत भीख दे देता है और कुछ देने के लिए हाथ बढ़ाता भी है तो उनके द्वारा दिया गया वह दी गई वस्तु जो है नीचे गिरकर व्यर्थ हो जाए, बेकार हो जाए, फैल जाए। कवियत्री चन्न मल्लिकार्जुन से प्रार्थना करती हैं कि लोभवश उस नीचे गिरे पदार्थ को उठाने के लिए यदि मैं नीचे झुकूं, जब कोई सामान गिर जाता है तो व्यक्ति नीचे झुककर उसे उठाना चाहता है उसे। तो कवियत्री का मानना है कि नीचे गिरे पदार्थ को उठाने के लिए मैं नीचे झुक भी जाऊं तो कोई कुत्ता वहां आकर उस पदार्थ को छीन कर उससे ले जाए। यहाँ कवियत्री के समर्पण भाव की पराकाष्ठा दिखाई देती है। ईश्वर को पाने के लिए लोभ, मोह, अहंकार को त्याग देना चाहती हैं, इसीलिए भगवान से सहायता मांगती हैं कि ऐसी परिस्थिति करें कि कवियत्री के मन में लोभ, अहंकार, मोह जैसे तत्व हैं ये जन्म ही न लें, वे सच्चे मन से ईश्वर को याद करती रहे। अब इसमें इस रचना में जो निहित काव्य सौंदर्य है, हम एक बार उसको देखें। आराध्य के लिए अक्क महादेवी भौतिक वस्तुओं से अपनी झोली खाली रखना चाहती हैं। वे अहंकार विहीन होकर ईश्वर की आराधना करना चाहती हैं। दूसरी बात, कवयित्री ने ईश्वर को जूही के फूल के समान माना है। कवयित्री ईश्वर से ऐसी स्थितियां पैदा करने को कहती हैं जिससे कोई भौतिक सुख साधन न बचे, उसे भीख मांगनी पड़े। जब भौतिक सुख साधन समाप्त हो जाते हैं तो मोह अपने आप नष्ट हो जाते हैं। कवयित्री का कहना है कि जिस प्रकार जूही का फूल अपनी खुशबू से लोगों को आनंद देता है, उसी प्रकार ईश्वर लोगों का कल्याण करता है। कवयित्री ने सांसारिक घर को लोभ का मूल माना है। और आपने देखा कि कवयित्री केवल ईश्वरीय घर को याद रखना चाहती हैं और जहां उनका आराध्य निवास करता है, वह है अक्क महादेवी जी का हृदय। अक्क महादेवी ईश्वर के प्रति समर्पण भाव रखती हैं और कहती हैं कि जब भीख के लिए झोली फैलाएं तो उन्हें भीख न मिले। और चूंकि कवयित्री मानती हैं इस बात को कि ईश्वर को पाने के लिए मोह, अहंकार और लोभ को त्यागना होगा, नहीं तो ईश्वर की प्राप्ति संभव नहीं है। इस अवतरण में अक्क महादेवी की ईश्वर के प्रति समर्पण भावना का बहुत ही सुंदर चित्रण हुआ है।
इस अंश में कवयित्री की ईश्वर के प्रति समर्पण भावना का सुंदर चित्रण, कवयित्री ने ईश्वर के लिए जूही के फूल का विशेषण चुना है। शांत रस है, प्रसाद गुणयुक्त शब्दावली, सहज, सरल और बोधगम्य है। चित्रात्मकता का गुण है इसमें। खड़ी बोली कवयित्री की भावों की अभिव्यक्ति में सक्षम है और शैली जो है बच्चों, ये संवाद परक है। अब इन दोनों रचनाओं को पढ़ने के बाद कुछ प्रश्न मन में उठते हैं, जैसे लक्ष्य प्राप्ति में इंद्रियाँ बाधक होती हैं, इस संदर्भ में अपने तर्क दीजिए। तो ये मैं आपको पूरी तरह से समझा चुका हूँ, बता भी चुका हूँ कि मनुष्य जब भी कोई लक्ष्य सोचता है, उसकी प्राप्ति के लिए इंद्रियों को बस में रखना परमावश्यक है। जो इंद्रियाँ जो हैं वह मानव को न चाहते हुए भी अपनी ओर आकर्षित कर लेती हैं। मानव को बुद्धि के उचित प्रयोग से हित अहित का ध्यान इंद्रियों पर लगाम लगाने के लिए महादेवी जी ने कहा है, और अगर वो नहीं लगाता तो इंद्रियों के अधीन होकर वह लक्ष्य से भटक जाता है। मनुष्य का लक्ष्य चाहे ईश्वर प्राप्ति हो या किसी अन्य सांसारिक लक्ष्य की प्राप्ति हो, प्रत्येक लक्ष्य की प्राप्ति में इंद्रियाँ जो हैं बाधक बनती हैं, परंतु बुद्धि के द्वारा सोच विचार कर इंद्रियों को बस में करके सफलता पाई जा सकती है। हमारे पुराण, वेद और अन्य जो ग्रंथ हैं वे हमें इसी प्रकार की शिक्षा देते हैं। बच्चों, इन दोनों रचनाओं को पढ़ने के बाद अब हम देखते हैं कि अक्क महादेवी की कौन-कौन सी विशिष्ट विशेषताएँ हमारे सामने आती हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि वे शैव साधिका हैं। कवयित्री जो है आस्तिक एवं शैव साधिका थी, शैव आंदोलन को गति प्रदान करने वाली थी और साथ ही मल्लिकार्जुन को साथ में लेकर चलने की बात कहती हैं और कहती हैं, ओ चराचर मत चूक अवसर, ओ चराचर मत चूक अवसर, आई हूँ संदेश लेकर चन्न मल्लिकार्जुन का। तो वे एक शैव साधिका के रूप में हमारे सामने आती हैं। और दूसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण है, कल्पना करो बारहवीं शताब्दी में एक विद्रोहिणी के रूप में हमारे सामने आती हैं। कवयित्री स्वभाव से ही विद्रोहिणी है। प्रत्येक व्यक्ति अपने सुखों की कामना करता है, पर अक्क महादेवी जो हैं वे <clears throat> इस तरह की कामना नहीं करती। वह क्रांतिकारियों की तरह स्वयं को कष्ट देना चाहती हैं और प्रत्येक सुख से दूर रहना चाहती हैं। कहती हैं, झोली फैलाऊं और न मिले भीख।
झोली फैलाऊं और न मिले भीख, कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह नीचे गिर जाए। और यह झुकूं उसे उठाने तो कोई कुत्ता आए और उसे झपट कर छीन ले मुझसे। और <clears throat> तीसरी विशेषता हमारे सामने आती है आत्म सुधार की उद्घोषिका। कवयित्री औरों को सुधारने का पाठ पढ़ाने से पहले स्वयं को सुधरने में विश्वास रखती हैं। वास्तव में संसार में अधिकांश लोग ऐसे हैं जो दूसरे को सीधे रास्ते पर लाने का उपदेश दिन रात देते हैं। वे युग के कल्याण की कामना करते हैं और दूसरों को सुधरने का उपदेश देते हैं, दूसरों को निर्माण करने की सलाह देते हैं, लेकिन अपने आप को सुधारने का कभी भी संदेश नहीं दिया करते। अक्क महादेवी ने अपनी भूख पर नियंत्रण पाने की चेष्टा को तो प्यास में काबू में रखने की कोशिश की और स्वयं स्वयं अपने आप को तपाने पर उनका विश्वास था, अपने आप को सुधारने पर विश्वास था। वह नींद से बचकर जीना चाहती हैं ताकि ईश्वर की भक्ति में किसी प्रकार का कोई विरोध ना आने पाए, अवरोध ना आने पाए, ताकि ईश्वर भक्ति में स्वयं को अर्पित कर सकें। वह क्रोध, लोभ, मोह, मद से बचना चाहती हैं। वह दूसरों के सुखों से ईर्ष्या नहीं करना चाहती। वह कष्ट पाकर अपने जीवन को सुधारना चाहती हैं। बच्चों, अक्क महादेवी जी को कन्नड़ की मीरा कहा जाता है। मीराबाई जो है कृष्ण की परम भक्त थीं और अक्क महादेवी चैन मल्लिकार्जुन अर्थात शंकर को अपना आराध्य मानती हैं। लेकिन दोनों की परिस्थितियां लगभग मिलती जुलती हैं, दोनों का समर्पण मिलता जुलता है। दोनों बहुत सुंदर थीं और मीरा के पति के निधन के बाद यद्यपि बचपन से ही उन्हें अपने कन्हैया के प्रति लगाव था, मोह था, उनकी भक्ति थी, लेकिन पति की मृत्यु के उपरांत वे पूरी तरह से कृष्णमय हो गईं। और अक्क महादेवी जी ने राजा कौशिक जो उनके पति थे, अक्क महादेवी की बात को न मानने के कारण उन्होंने अपने पति का परित्याग कर दिया और श्री शैलम में जाके बसव को अपना गुरु बनाया। मीरा अपना गुरु रैदास को बनाती हैं और वे कुछ दिनों तक वृंदावन रहती हैं और वृंदावन के बाद वे द्वारिकाधीश के चरणों में जाकर के समर्पण करती हैं।
अक्क महादेवी जी का जो स्वर्गारोहण है, वह श्री शैलम में होता है। और जो मीरा है, उनका स्वर्गारोहण वे लीला संवरण करती हैं द्वारिकाधीश के चरणों में। दोनों का जो भाव है, वह माधुर्य समर्पण भाव है। मीरा राजघराने में पैदा हुई, जबकि अक्क महादेवी एक साधारण शैव परिवार में पैदा हुई। लेकिन दोनों का जो विवाह हुआ आ, मीरा का तो राजघराने में होना ही था, हुआ भी, लेकिन एक साधारण शैव परिवार की अनिंद सुंदरी वह एक राजा के साथ ब्याही गई। दोनों में लौकिक जीवन के प्रति आकर्षण नहीं था। जो सांसारिक सुख है उससे वो दोनों विरत थी, अलग थी। मीरा परम वैष्णव बनी और अक्क महादेवी परम शैव बनी। इस तरह से अक्क महादेवी को कन्नड़ की मीरा कहा जाता है, क्योंकि उनमें बहुत सारी समानताएं दृष्टिगोचर होती हैं, एक दूसरे से मिलती हैं। अक्क महादेवी बारहवीं शताब्दी में अक्क महादेवी ने जो विरोधात्मक स्वर निकाले और सच्चे शैव होने का जो प्रमाण दिया, वह हिंदी साहित्य में अन्यत्र दुर्लभ है। यद्यप उनकी समस्त रचनाएं कन्नड़ में हैं, लेकिन उसका अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद केदारनाथ सिंह जी ने किया है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि अक्क महादेवी साहित्य जगत की अमूल्य निधि हैं।